बिटकॉइन क्रैश कर रहा है, यूएस मार्केट भी बियरिश हमें देखने को मिल रही है एंड बिटकॉइन का अगर आप फोर आवर चार्ट भी देखते हैं तो यहाँ पे भी कोई बड़ी वॉल्यूम्स आपको देखने को नहीं मिलेंगी। बट मार्केट के अंदर एक ऐसी न्यूज़ आ चुकी है जो मार्केट के अंदर एक रिवर्सल ला सकती है। कौन सी वो न्यूज़ है, कैसा वो डाटा निकल के आया, आइए जानते हैं इस वीडियो के अंदर। साथ ही अपडेट लेंगे ढेर सारे ऑल्ट कॉइन्स का, बात करेंगे ऐसे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में जो यहाँ पे सत्तर परसेंट तक पंप कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे और ऑल्ट कॉइन्स भी हैं जो बैंड डोज कॉइन की तरह ही यहाँ पे पंप कर सकते हैं, वो यहाँ पे मैं शेयर करूंगा। बाकी आप लोगों ने जो सवाल पूछे थे कल की वीडियो के कमेंट्स के अंदर, उन सबका जवाब भी आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा, तो लास्ट तक देखते रहिएगा। तो वीडियो को अगर हम लोग स्टार्ट करें बिटकॉइन के वीकली चार्ट के साथ, जहां पे आप देख सकते हो लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था बिटकॉइन के वीकली चार्ट के अंदर एक बियरिश कैंडल फॉर्मेशन हमें देखने को मिली थी जो कि डबल कैंडल बियरिश पैटर्न था। अब यहाँ पे जब ये बियरिश कैंडल फॉर्मेशन हुई उसके बाद बड़ा फॉल भी हमें बीटीसी के अंदर देखने को मिल गया। बट अभी तक अगर आप देखोगे तो हम ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के ऊपर है, वो यहाँ पे ब्रेक नहीं हुआ है वीकली चार्ट के अंदर। वहीं दूसरी ओर अगर आप बिटकॉइन का डेली चार्ट देखते हैं तो यहाँ पे भी हमें काफी बड़ा फॉल देखने को मिल रहा है। ऑल ओवर एक डाउन ट्रेंड के अंदर हमें एंड एक सपोर्ट के ऊपर आके गिर चुके हैं जो कि ब्रेक होता है तो यहाँ से एक और बड़ा फॉल आ सकता है, इवन फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर तक प्राइस जा सकता है बिटकॉइन का। वहीं दूसरी ओर अगर आप यूएस मार्केट को भी देखोगे तो वो भी बियरिश देखने को मिल रहा है, एक बड़ा रिजेक्शन उसके अंदर हमें देखने को मिला था, जिसके बाद अच्छा खासा फॉल एसपीएक्स यानी कि यूएस मार्केट का जो इंडेक्स है उसके अंदर हमें यहाँ पे देखने को मिला था। तो यहाँ से ये चीज तो बहुत ज्यादा क्लियर हो जाती है कि अगर मार्केट को आप टेक्निकली देखते हो तो चाहे शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर देखो या लॉन्गर टाइम फ्रेम के अंदर देखो, मार्केट आपको बियरिश देखने को मिलेगी। मार्केट ऑल ओवर क्रैश करती हुई यहाँ पे दिखेगी एंड एक सपोर्ट के ऊपर आकर गिर चुकी है, जहां से रिवर्सल भी आ सकता है और काफी ज्यादा मार्केट और भी क्रैश कर सकती है। तो मार्केट के अंदर एक बड़ा मूवमेंट आना यहाँ से तय है, या तो डाउन साइड में आएगा या अप साइड में आएगा। सपोर्ट ब्रेक हुआ तो डाउन साइड हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा एंड अगर सपोर्ट अच्छे से कंफर्म हो गया तो अपसाइड रिकवरी देखने को मिलेगी। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रही है जिसकी वजह से मुझे लग रहा है कि मार्केट एक अपसाइड रिवर्सल ले सकती है। पहली चीज, यहाँ पे ऑलरेडी बहुत ज्यादा लिक्विडेशन हो गया है शॉर्ट ट्रेड्स का, जितने लोग भी शॉर्ट लेके बैठे थे उनका अच्छा खासा लिक्विडेशन हमें देखने को मिला है पिछले कुछ दिनों के अंदर। अब चांसेस are very है कि शायद एक और विक हमें छोटी सी देखने को मिल जाए, यानी कि फोर आवर चार्ट के अंदर हो सकता है एक बार फिर से यहाँ पे थोड़ा बहुत फॉल आए, then उसके बाद फिर हमें मार्केट रिकवरी करती हुई दिखना स्टार्ट हो जाए। यानी कि अगर हम अभी देखते हैं करंटली तो लगभग लगभग मुझे लगता है फिफ्टी थ्री फाइव हंड्रेड डॉलर के आसपास यहाँ दोबारा प्राइस जा सकता है, फिर वहां से शायद रिकवरी हमें देखना मिलना स्टार्ट हो जाए। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि फियर और ग्रीड ट्वेंटी नाइन के ऊपर आ चुका है, हो सकता है एक बार फिर से एक्सट्रीम फियर कंडीशन के अंदर हम जाएं एंड दोबारा से ट्वेंटी के आसपास ही चल जाए, बट उसका चांसेस बहुत ज्यादा कम है। यहाँ पे मेन जो चांसेस मुझे देखने को मिल रहे हैं वो मार्केट के अंदर एक रिकवरी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आने वाले सात दिन के अंदर या आने वाले दस दिन के अंदर। क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि यूएस का सीपीआई डाटा अगर आप इस समय पर देखते हैं तो वो फॉरकास्ट यहाँ पे कर दिया गया है। यूएस का सीपीआई डाटा मैंने आपको बताया था अलेवेंथ ऑफ सितंबर को पता चलेगा कि एक्चुअल कितना इन्फ्लेशन चल रहा है, क्या सीपीआई डाटा निकल के आया है। बट उससे पहले फॉरकास्टिंग होती है, वो फॉरकास्टिंग अगर आप देखोगे तो प्रीवियस से बहुत ही ज्यादा कम करी गई है, टू पॉइंट सिक्स के आसपास का फॉरकास्ट करा गया है, यानी कि लोग बहुत ज्यादा मान चुके हैं कि यहाँ पे जो एक्चुअल डाटा निकल के आएगा वो पॉजिटिव होगा। एंड अगर एक्चुअल डाटा 2.6 या उससे कम आता है तब तो यहाँ पे तय है कि मार्केट के अंदर एक बुलिश मूवमेंट आ सकता है, because वो एक काफी पॉजिटिव न्यूज होगी। क्यों होगी? क्योंकि अगर इतना डाटा निकल के आया तो वहां से हमें रेट कट देखने को मिल जाएंगे अगली एफओएमसी मीटिंग के अंदर, जो कि इसी मंथ के लास्ट में होनी है। एंड that's why मुझे लगता है ये जो न्यूज निकल के यहाँ पे आई है, जो फोरकास्टिंग करी गई है, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले कर सकती है मार्केट को एक रिवर्सल देने में, एक रिकवरी देने में। एंड शायद मंडे को जब यूएस मार्केट खुलेगी तब हमें एक रिकवरी देखने के चांसेस बहुत हाई मिल सकते हैं। नाउ इस समय पे लॉन्ग लेना अभी भी रिस्की है, because हम एक बेयरिश ट्रेंड के अंदर है। बट अगर आप स्पॉट बाइंग मिस कर रहे हो, फियर और ग्रीड जब आपको दिख रहा है कि एक्सट्रीम फियर कंडीशन है, तो वो एक बेवकूफी हो सकती है, because जो भी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, जो इन्वेस्टमेंट करते हैं मिड टर्म के लिए भी, वो एक अच्छा रिटर्न बना सकते हैं इस समय पे अगर वो बॉटम पे बिटकॉइन को उठा लेते हैं या ऐसे ऑल्ट कॉइन्स को उठा लेते हैं जहां से टू एक्स तक का रिटर्न आपको मिल सकता है। एग्जाम्पल तौर पे बैंडोज कॉइन मैंने बाय करा था डिप के अंदर, जो कि सत्तर परसेंट के ऊपर यहाँ पे पंप करा है। अभी करंटली इसके अंदर और पंप आने की गुंजाइश यहाँ पे डेफिनेटली है, बट वो तभी आएगा जब यहाँ पे बिटकॉइन रिकवरी करेगा, अदरवाइज अभी ये फॉल भी यहाँ पे कर सकता है। इसकी लिस्टिंग हुई थी एक नए एक्सचेंज के ऊपर, जिसकी वजह से रैली इसके अंदर देखने को मिली एंड वॉल्यूम भी आपको देख सकते हो यहाँ पे काफी बढ़ती हुई दिखी। बाकी दो ऐसे प्रोजेक्ट मैं आपको और बता देता हूँ जो मैं पर्सनली बाय करने वाला हूँ डंप के अंदर, एंड जो मुझे लगता है कि बैंडोज कॉइन की तरह ही टू एक्स थ्री एक्स हो सकते हैं अगर हमें बॉटम लेवल के ऊपर मिल जाते हैं। जिसमें पहला प्रोजेक्ट है सन डॉज कॉइन, जो कि आप अभी देख सकते हो एक फॉलिंग वेज फॉर्मेशन करा हुआ है, जिसको ब्रेकआउट ये कर सकता है। अगर इसका ब्रेकआउट आता है, जो कि ऑलमोस्ट आ चुका है, यहाँ पे एक और बुलिश कैंडल फॉर्मेशन होती है, तो यहाँ पे हम एंट्री लेने जा सकते हैं सन डोज कॉइन के अंदर एंड इसका जो टारगेट रहेगा वो zero point three zero five का हमें पहला देखने को मिलेगा। बाकी इस प्रोजेक्ट का जो एक्चुअल लिमिट ऑर्डर है मेरा, जहां पे मुझे लगता है कि बाइंग करना थोड़ा सेफ रहेगा, वो है zero point one seven six eight one का, जहां पे मैंने लिमिट ऑर्डर ला के छोड़ा हुआ है। वहीं दूसरी ओर बात करते हैं एक और प्रोजेक्ट के बारे में जिसका नाम है पॉपकैट, जिससे लास्ट टाइम मैंने बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया था। इसके अंदर भी अगर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है तब एंट्री बन सकती है, अदरवाइज दूसरी एंट्री तभी हम बना सकते हैं जब zero point three five four one ये एक एरिया है, यहां तक अगर ये गिर के आता है तो लिमिट ऑर्डर ला के छोड़ सकते हो। एक अच्छा जंप इस एरिया से हमें देखने को मिल सकता है पॉपकैट के अंदर। बाकी अगर आप पूछोगे ये सारे कॉइन्स जो जो भी लो मार्केट कैप वाले होते हैं, चाहे सनडोज हो गया, यहाँ पे बैंडोज कॉइन हो गया, पॉपकैट हो गया, ये कहाँ से हम बाय कर सकते हैं, तो आप यूज कर सकते हो BingX क्रिप्टो एक्सचेंज का, जिसका मैं पर्सनली यूज करता हूँ। यहाँ पे आपको बैंडोज कॉइन, पॉपकैट, जितने भी आपको यहाँ पे कॉइन चाहिए सारे कॉइन्स मिल जाते हैं, ठीक है। देखो पॉपकैट भी अवेलेबल है एंड जितने भी लो मार्केट कैप वाले बाकी प्रोजेक्ट होते हैं वो भी यहाँ पे अवेलेबल आपको देखने को मिल जाते हैं। यूज करना बहुत ज्यादा ईजी है, मैं पर्सनली इसका यूज करता हूँ, तो मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दिया। मेरे लिंक से इसके ऊपर अगर आप अकाउंट बनाते हो तो आपको एक्स्ट्रा bonus भी मिलेगा एंड इनका एक कैंपेन भी चल रहा है जो सिर्फ अगले एक दिन के अंदर यानी कि लगभग चौबीस घंटे के अंदर खत्म होने वाला है, जहां पे अगर आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक का यूज करके इसके ऊपर अकाउंट बनाओगे और अपना पहला डिपॉजिट करोगे तो आपको डॉक्स कॉइन का एयर ड्रॉप बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। बट ये आने वाले चौबीस घंटे तक वैलिड है, तो मेक श्योर आज ही जाके अकाउंट बना लेना और डिस्क्रिप्शन वाले लिंक का या कोड का यूज करके बताना ताकि आपको ये एयर ड्रॉप भी मिल पाए एंड बाकी बेनिफिट भी मिल पाए। बाकी BingX की अच्छी चीज ये है कि इन्होंने hundred percent proof of reserve अपना शो कर रखा है, जो कि किसी भी एक्सचेंज के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि वो अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व शो करें।
ताकि पता चल पाए लोगों को कितना फंड लोगों ने वहाँ पे इन्वेस्ट करा हुआ है, उतना उनके पास एक्चुअल में है भी या नहीं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा होता है जो कि आप हर एक्सचेंज का देखना चाहिए, जिसके एक्सचेंज के अंदर भी आप यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। Now next is time to take your question, जो भी आपने कल वाली वीडियो के कमेंट्स के अंदर पूछे थे, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करूंगा। कोई सवाल रह जाता है आप दोबारा से पूछ लेना, नेक्स्ट वीडियो के अंदर वो भी मैं कवर कर लूंगा। पहला क्वेश्चन था यहाँ पे जीएफटी कॉइन को लेके, जो कि आप करंटली देख सकते हो अपने सपोर्ट के आसपास आ चुका है गिर के 0.1426। अगर इस लेवल के आसपास यहाँ पे सपोर्ट लेता है तो एक अच्छी बाइंग के लिए हम जा सकते हैं। अदरवाइज अभी वॉल्यूम इसके अंदर लो देखने को मिल रही है, तो हो सकता है यहाँ तक प्राइस आए तो एकदम से एक हाई वॉल्यूम हमें देखने को मिल जाए अपसाइड में। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे सन कॉइन को लेके क्वेश्चन, जो कि हमें अभी बुलिश देखने को मिल रहा है। मेरे हिसाब से Sun coin can be a good option अगर आप यहाँ पे बाइंग करने का सोच रहे हो तो अभी आप इसको देख सकते हो, because अगर यहाँ पे मैं फिब रिट्रेसमेंट लगा के देखता हूँ तो जहां से करंटली प्राइस रिवर्सल ले रहा है वो 0.16 जो हमारा गोल्डन रेशियो होता है वो रेशियो है, जहां से एक अच्छे रिवर्सल आने के चांसेस रहते हैं। तो यहाँ पे एक बाइंग हम बना सकते हैं सन कॉइन के अंदर, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं। अदरवाइज इसका एक्चुअल सपोर्ट एरिया 0.01734 डॉलर्स का हमें देखने को मिलता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन था इथेरियम को लेके, जो कि आप करंटली देख सकते हो एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है 2339 डॉलर्स की। इसके ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग होगी तो दोबारा से एंट्री लेने जा सकते हैं, अदरवाइज 2000 डॉलर के अंदर ही यहाँ पे एंट्री बनेगी। उसके बाद अगला क्वेश्चन था यहाँ पे ईएनए कॉइन को लेके, जो बुरे तरीके से फॉल करा है 0.261। अब इसका एक रेजिस्टेंस एरिया बन चुका है, जब तक इसके ऊपर डेली कैंडल क्लोजिंग नहीं होती तब तक बाइंग के लिए जाना या लॉन्ग ट्रेड के लिए जाना रिस्की रहेगा। बट हाँ, यहाँ तक अगर प्राइस जाता है, रिएक्शन लेता है, then we can think for a short entry. उसके बाद अगला क्वेश्चन था केएसएम कॉइन को लेके, जो अच्छी रिकवरी यहाँ पे दिखा रहा है, ट्रेंड लाइन को भी ब्रेकआउट कर चुका है। अगर आप चाहो तो इसके अंदर स्पॉट बाय बना सकते हो, it's not a financial advice. उसके बाद अगला क्वेश्चन था बिली कॉइन को लेके, जो कि डाउन ट्रेंड के अंदर लगातार चल रहा है, कोई भी रिवर्सल की उम्मीद अभी इसके अंदर देखने को नहीं मिल रही है। अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करता है ऊपर की साइड तो हम यहाँ एंट्री बना सकते हैं, अदरवाइज अभी कोई एंट्री इस प्रोजेक्ट के अंदर नहीं बन रही। अगला क्वेश्चन था यहाँ पे कॉटी कॉइन को लेके, जो कि मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था, इसका सपोर्ट एरिया 0.06994 का है, यहाँ तक प्राइस आके सपोर्ट लेता है तो एक अच्छी एंट्री बना सकते हैं, अदरवाइज अभी फिलहाल एंट्री नहीं बन रही है। अगला क्वेश्चन था लीना कॉइन को लेके, अच्छे सपोर्ट के ऊपर है, यहाँ से रिकवरी दे सकता है, चाहो तो एक स्पॉट बाय लेने जा सकते हो, बट थोड़ा रिस्की रहेगा because volume अभी उतनी देखने को नहीं मिल रही। अगला क्वेश्चन था सी कॉइन को लेके, जिसके अंदर रिकवरी हमें देखने को मिल रही है काफी अच्छी, अगर इसके अंदर चाहो तो एंट्री ले सकते हो, एक अच्छी रिकवरी आपको ये दे सकता है, स्पॉट के अंदर अच्छा प्रोडक्ट रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था मैटिक पॉलीगॉन को लेके, जो कि करंटली देख सकते हो अच्छे सपोर्ट से रिकवरी ले रहा है। मेरे हिसाब से मैटिक इस समय पर बाइंग करना ठीक रहेगा because almost bottom level के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है, पोल के अंदर ही कन्वर्ट होने वाला है, एक नया प्रोडक्ट बन के आएगा तो शायद बुल रन के अंदर अच्छा परफॉर्म कर जाए। That's why यहाँ पे मैटिक के अंदर मैंने पर्सनली इन्वेस्ट करा है बॉटम के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन था एफटीएम कॉइन को लेके, जो कि बाकी ऑल्ट कॉइन्स के मुकाबले थोड़ा ज्यादा बुलिश है। करंटली आप देख सकते हो अच्छा सपोर्ट यहाँ से लिया हुआ है, चाहो तो स्पॉट एंट्री बना सकते हो, कोई लॉन्ग ट्रेड यहाँ पे नहीं बनेगी because bitcoin crash कर गया तो ये सारे ऑल्ट कॉइन भी क्रैश कर जाएंगे। अगला क्वेश्चन है एटम कॉइन को लेके, जो बुरे तरीके से क्रैश करा है, इसके अंदर एंट्री नहीं बन रही।
अगर यहाँ पे ये जो सपोर्ट एरिया है इसके ऊपर डेली कैंडल क्लोज हो जाएगी तभी कोई एंट्री बनेगी। अभी यहाँ पे जितने भी सेलर्स हैं वो काफी हावी देखने को मिल रहे हैं एटम कॉइन के अंदर, मे भी कोई बैड न्यूज होगी इसको लेके। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन था ओएम कॉइन को लेके, जो कि करंटली आप देख सकते हो डबल टॉप ला के फॉल यहाँ पे कर रहा है। इसके अंदर एंट्री लेनी है तो ये जोन अच्छा रहेगा 0.7 से लेके 0.64 का, इस लेवल तक आता है, इस रेंज तक आता है, सपोर्ट लेता है तो एंट्री बनेगी, अदरवाइज कोई एंट्री अभी नहीं बन रही। तो फिलहाल के लिए यही अपडेट था, जहां पे ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें मैंने आपके साथ कवर कर ली। कोई सवाल रह गया हो तो माफ़ी चाहूँगा, वीडियो का कमेंट्स के अंदर पूछ लेना, नेक्स्ट वीडियो के अंदर वो भी कवर कर लूँगा। बाकी आपको क्या लगता है बिटकॉइन क्या रिकवरी यहाँ से करने वाला है, कमेंट्स के अंदर बताना। मेरे हिसाब से सीपीआई डाटा अगर 2.6 या उससे कम आया तो एक बड़ी रिकवरी हमें बिटकॉइन के अंदर देखने को मिलने वाली है। अलेवेंथ ऑफ सितंबर को डेट अच्छे से याद कर लेना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलना।